पहले पैराग्राफ में वो कहते हैं, न तातो न माता न बंधुर न दाता न पुत्रो न पुत्री न भर्तो न भर्ता न जाया न विद्या न वृत्तिर्ममेव गति स्वम गति स्वम त्वमेका भवानी। मैं ना किसी का बाप हूं, ना किसी की मां हूं, मैं ना किसी का कोई रिश्तेदार हूं, ना मित्र हूं, ना दान देने वाला हूं, ना दान लेने वाला हूं, ना किसी का बेटा हूं, ना बेटी, ना नौकर, ना पति, ना स्वामी, ना बीवी हूं, ना ही मैं ज्ञान भी हूं और ना ही मैं कोई कार्य हूं, कोई व्यापार हूं, लेकिन फिर भी मेरी गति आपकी ओर और केवल आपकी ओर है भवानी। ये शंकराचार्य की बहुत अच्छी बात है कि शंकराचार्य ने आज तक जितनी स्तुतियों की रचना की है वो सारी स्तुतियां जो है वो नॉन रेफरेंस भी की है कि मैं ये भी नहीं, मैं वो भी नहीं, मैं फला भी नहीं, मैं ढिकना भी नहीं। आप जो कुछ भी हो, अगर आप सब आइडेंटिटी निकाल दो कि मैं ये हूं, मैं ये हूं, मैं गुरु हूं, मैं शिष्य हूं, सारी आइडेंटिटी जब आप निकाल देते हो कि मैं ये हूं, ये हूं, तो आप कुछ रहते ही नहीं। और जब आप कुछ रहते नहीं तभी मुक्ति हो जाती है। लेकिन फिर भी लोगों को मुक्ति प्राप्त नहीं करवा पा रहे थे शंकराचार्य। क्यों नहीं करवा पा रहे थे? क्योंकि ये सब आपको ज्ञान मिल गया कि मैं कुछ भी नहीं हूं, लेकिन वो भक्ति, वो प्रेम आप में नहीं है। भले वो गुरु भी उतना ही मिथ्या है, उतना भी नहीं है जितना आप नहीं हो, लेकिन गुरु पे, मां पे, किसी एक देवी देवता के रूप पे अगर आपकी पूरी श्रद्धा नहीं रहेगी तो आप लाख पोथे पढ़ लो, आप लाख ज्ञान प्राप्त कर लो, आप लाख गुरुओं के पास चले जाओ, आपकी मुक्ति होने वाली नहीं है। तो जिनकी मुक्ति हुई, यहां पे इन सभी को मैंने पूछा कि ऐसा क्या हुआ, एक बात आपको पता चल गई कि मैं हुई नहीं, मेरा होना संभव ही नहीं है, मैं हूं ही नहीं, ये, ये बात तो आपको पता चल गई। लेकिन उसके साथ साथ में दूसरी घटना क्या घटी? कहा पूरी तरह से हम आपके भक्ति में लीन हो गए थे। अब उसके साथ में इधर अमृता जी बैठे हैं, सिद्धांत जी बैठे हैं, वो कहेंगे ये ज्ञान तो हमारे पास है ही कि हम है ही नहीं। लेकिन जब क्रोध आता है, वासना उठती है, डर लगता है, तब भूल जाते हैं कि हम है ही नहीं। पर भक्ति तो हमारी पूरी है, तो हमारी मुक्ति क्यों नहीं हो रही है? मुक्ति में तुम्हारी भक्ति तुम्हारे मतलब की है। तुम जब कुछ भी प्राप्ति के इच्छा से भक्ति करते हो तब उसको भक्ति नहीं कहते, उसको सौदा कहते हैं। मैं देखता हूं कि लोग मंदिर जाते हैं, दो व्यक्ति बाजू बाजू में खड़े हैं, एक के घर चोरी हुई और दूसरे ने चोरी की। एक कहता है कि भगवान चोर को पकड़वा दो, मैं एक किलो पेड़े चढ़ाऊंगा। दूसरा कहता है भगवान पकड़ा ना जाओ चोरी करते हुए, मैं एक किलो लड्डू चढ़ाऊंगा। अभी भगवान को तय करना है लड्डू खाने के पेड़े खाने हैं। मन्नत लोग मानते हैं। दो दिन पहले मैंने एक नया फोन खरीदा है, ये फाइव फोल्ड, और यहाँ पे टेबल पे ही रखा था और मैं भोजन कर रहा था और कोई व्यक्ति मुझे मिलने आ गए, एक स्त्री थी, और मेरा फोन स्विच ऑफ हो गया, मिल नहीं रहा था। और मैं जब अंदर आया तब संदीप गुरुजी मुझे लेने बाहर आए, उन्होंने मेरे हाथ से सब सामान लिया, लेकिन दोनों फोन मैंने गाड़ी से उतर के मेरे हाथ में रखे थे। आमतौर से मैं गाड़ी में आता नहीं हूँ, चल के आता हूँ, मेरा सिर्फ टिफिन गाड़ी में आता। उस दिन मैं गाड़ी में आया था क्योंकि सुबह हम लोग कहीं पूजा करने गए थे। दोनों फोन मेरे हाथ में, तो फोन तो चोरी हो गया। अब मैंने देखा, यहाँ देखा, नीचे देखा, गिरा है क्या। मैं वॉशरूम गया था लेकिन तभी फोन लेकर नहीं गया था, खाना खाने के बाद बर्तन धोने। तो मैंने कहा कि शायद वॉशरूम में छूटा हो, मैंने लिया तो नहीं था फोन, फिर भी मैं वॉशरूम में गया। अब स्विच ऑफ आ रहा है तो पता चला भी चोरी हो गया, वॉशरूम में भी ले गया होगा तो वॉशरूम में रख दिया होगा, चोरी हो गया। तो मैंने तुरंत अंजू जी से कहा कि कार्तिक प्रिया अर्जुन का यंत्र निकाले और मैं जप करके देखता हूं आ जाएगा फोन। फिर मैं ऊपर गया माँ के पास, मैंने कहा माँ मेरा फोन चोरी हो गया। माँ ने बोला क्या देगा दिला दूँगी तो। बोला क्या देगा, तेरा खर सर नहीं खाऊँगा मैं।
Not possible.
क्या नहीं देगा वो पूछ तू, वरना तेरा सर खा जाऊँगा कि नया फोन लेके दे। और तेरे को किसी को राजी करना पड़ेगा नया फोन देने के लिए, तो इज्जत से मेरा फोन दिला दे। बोला जा नीचे जो बैठी है ना उसके पास है। मैं नीचे होता, उसने कहा यहाँ नीचे आपका फोन गिरा था, उसने दे दिया। वहीं उसने वापस उसके हाथ से भी गिरा, दो डेंट आ गए। बोला नीचे इधर ही गिरा। मैं बोला ठीक है गिर गया होगा। तो ऐसा है, अगर तुम्हारा ईश्वर कहे तो भी उससे सौदा मत करो। माँ बेटे में, बाप बेटे में कभी सौदा होता है क्या कि तुम मेरा काम करो मैं चल के आऊँगी वैष्णो देवी? ये सब मत करना। हम्म?